आज हम आपके लिए लाए हैं बिल्कुल मार्केट जैसी क्रीमी और सॉफ्ट इंस्टेंट rajbhog ice cream banane ki recipe. ये आइसक्रीम बहुत ही कम खर्चे में बनकर तैयार हो जाती है, लेकिन इसे बनाने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट टिप्स बताऊंगी जिससे आपकी भी आइसक्रीम इसी तरह से क्रीमी और सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए rajbhog ice cream बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ टिंगल कंपनी का ice cream mix पाउडर लिया है।
इसमें और भी बहुत सारे फ्लेवर के ice cream mix पाउडर मिल जाएंगे। पैकेट के पीछे आइसक्रीम बनाने की मेथड भी बताई गई है। ये आपको किसी भी मॉल में या फिर मार्केट में इजीली मिल जाएगा। इसकी जगह आप दूसरी कंपनी का भी ice cream mix powder use कर सकते हैं। ये ice cream mix पाउडर 100 ग्राम का है। तो अब हम rajbhog ice cream बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 500 सौ M L full fat milk लिया है। 100 ग्राम पैकेट के लिए हमें 500 एम एल दूध की ज़रूरत है। तो इस दूध को अब एक पतीले में हम खाली कर लेंगे। उसके बाद ice cream mix पाउडर को हम एक दूसरे बॉल में खाली कर लेते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अब इस मिक्स पाउडर में हम करीब आधा कप जितना दूध डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें इस तरह से मिक्स करना है कि इसमें एक भी गुठलियाँ ना रह जाए और इसके लिए हमें रूम टेम्परेचर वाला दूध ही यूज़ करना है, गर्म दूध बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर हम गर्म दूध में इसे डायरेक्ट डालते हैं तो इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं, इसीलिए मैंने इसे पहले से ही मिक्स कर लिया है। बाकी के दूध को हम गैस पर गर्म करने के लिए रख देंगे। अब जब तक हमारा दूध थोड़ा सा गर्म ना हो जाए तब तक हम इसे थोड़ी-थोड़ी देर में चलाते रहेंगे। दूध अब गर्म हो चुका है और इसमें हल्की सी उबाल भी आने लगी है। तो हमने जो पाउडर मिक्स करके रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। अब जब तक दूध में उबाल ना आ जाए तब तक हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये तले में लग सकता है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं अब दूध में उबाल आ गया है। गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम कर देंगे और दूध को हम 4 से 5 मिनट के लिए और पकाएंगे।
आप देख सकते हैं चार पाँच मिनट पकाने के बाद दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। जब ये दूध एकदम ठंडा हो जाएगा तो ये थोड़ा सा और भी गाढ़ा होगा। अब इस दूध को हम एकदम ठंडा होने देंगे। दूध अब एकदम ठंडा हो चुका है और आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और भी गाढ़ा हो गया है। तो अब इसे हम इस तरह से एक प्लास्टिक के बॉल में डालकर जमाने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह कांच का बॉल या फिर किसी प्लास्टिक कंटेनर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस आइसक्रीम को हम दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़र में जमाने के लिए रख देंगे। दो तीन घंटे के बाद हमने आइसक्रीम को फ्रीज़र में से निकाल लिया है। देखिए, आइसक्रीम अब हल्की जम गई है। बस हमें इसे इसी तरह का जमाना है। अब मैं आपको वो इम्पोर्टेंट टिप बताऊंगी जिससे आपकी आइसक्रीम बिल्कुल मार्केट जैसी क्रीमी और सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। अब इस आइसक्रीम को हम मिक्सर जार में डालकर करीब चार से पाँच मिनट के लिए फेंटेंगे। और एक दूसरी इम्पोर्टेंट टिप कि अगर आपके पास बीटर हो तो आप इस आइसक्रीम को बीटर से ही बीट करें। यहाँ मैंने आधा कप जितनी नॉन डेयरी व्हिप्ड क्रीम का यूज़ किया है। इसकी जगह आप घर की फ्रेश मलाई या फिर अमूल क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। व्हिप क्रीम या फिर घर की फ्रेश मलाई डालने से आपकी आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। सबसे पहले हम मिक्सर के बटन को एक नंबर पे रखते हुए इसे स्लो में दो मिनट तक थोड़ा सा फेंट लेंगे। उसके बाद ढक्कन खोलकर इसे थोड़ा सा एक बार चला लेंगे। देखिए हमारी आइसक्रीम पहले से ज़्यादा हो गई है और ये बहुत ही क्रीमी झाग वाली दिखाई दे रही है। अब इसे हम फास्ट चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए और फेंट लेंगे। बीच में आप एक दो बार इसे खोलकर थोड़ा सा चला दें। आइसक्रीम को मैंने पूरे छः मिनट तक फेंट लिया है। ये पहले से ज़्यादा भी हो गई है और एकदम क्रीमी दिखाई दे रही है। इसे हम एक बॉल में खाली कर लेंगे। आप देख सकते हैं आइसक्रीम अब पहले से और भी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है और ये एकदम देखने में ही क्रीमी लग रही है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें मिक्स करेंगे। तो पहले हम एक चौथाई चम्मच जितना इलायची पाउडर डालेंगे। चुटकी भर हम इसमें येलो फूड कलर डालेंगे। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं या फिर इसकी जगह केसर वाला दूध भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें कुछ थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट को हमें एकदम बारीक चॉप करके डालना है। तो काजू, बादाम और पिस्ता मैंने थोड़ा-थोड़ा इसमें डाल दिया है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए रखेंगे। अब इसे हम हल्के हाथों से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
अगर आपको आइसक्रीम में ज़्यादा येलो कलर चाहिए तो आप फूड कलर ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने आइसक्रीम जमाने के लिए इस तरह से एक कंटेनर लिया है और कुल्फ़ी का मोल्ड लिया है। इसमें मैं थोड़ी सी कुल्फ़ी जमाऊंगी और थोड़ी सी आइसक्रीम। सबसे पहले हमें जिस कंटेनर में आइसक्रीम जमानी है उसमें हम इस तरह से प्लास्टिक रैपर डाल देंगे। इस तरह करने से हमारी आइसक्रीम निकालते समय बहुत ही इजीली निकल जाती है। अब नीचे हम थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। उसके बाद आइसक्रीम का जो मिश्रण है उसे हम इसमें डाल देंगे। आइसक्रीम का मिश्रण कंटेनर में डालने से पहले इसे एक बार थोड़ा सा मिक्स कर लें और उसके बाद डालें। मिश्रण डालने के बाद हम दोनों हाथों से इसे इस तरह से थोड़ा सा टैप कर लेंगे और उसके बाद ऊपर से भी हम इसमें प्लास्टिक का रैपर इस तरह से लगा देंगे। इस तरह करने से हमारी आइसक्रीम एकदम क्रीमी और सॉफ्ट जमेगी। हो सके तो आप आइसक्रीम जमाने के लिए लॉक वाले कंटेनर का यूज़ करें, क्योंकि इसमें आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया जमती है। अब हम इस कंटेनर को एकदम लॉक कर देंगे और इसे फ्रीज़र में रख देंगे। अब बाकी का जो आइसक्रीम का मिश्रण है उसे हम कुल्फ़ी के मोल्ड में डाल देंगे। एक और बात का ध्यान रखें कि यदि आप इस आइसक्रीम के मिश्रण को बीटर से बीट करते हैं तो पहले दो मिनट इसे स्लो पे बीट करें और उसके बाद फास्ट पे करें। अब हमने कुल्फ़ी के मोल्ड को भी आइसक्रीम के मिश्रण से भर लिया है। अब इसे हम आठ से दस घंटे या फिर पूरी रात के लिए फ्रीज़र में जमाने के लिए रख देंगे। पूरी रात आइसक्रीम को फ्रीज़र में रखने के बाद अब हमारी आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया तरीके से जम गई है। एक इंपॉर्टेंट टिप कि जब आपको आइसक्रीम खानी हो तो आप इसे फ्रीज़र में से निकाल कर 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें और उसके बाद खाएं, जिससे हमारी आइसक्रीम बहुत ही इजीली कट भी हो जाती है और खाने में एकदम सॉफ्ट और क्रीमी लगती है। तो देखिए कितनी बढ़िया आइसक्रीम जमकर तैयार हुई है। अब प्लास्टिक के रैपर को इस तरह से पकड़कर हम इजीली इसे निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। तो देखा दोस्तों, प्लास्टिक के रैपर में आइसक्रीम जमाने से ये कितनी इजीली निकल जाती है। अब आइसक्रीम को हम प्लेट में इस तरह से उल्टा कर लेंगे, जिससे हमने जो ड्राई फ्रूट नीचे डाले थे वो भाग ऊपर आ जाए। अब बाकी के जो ड्राई फ्रूट्स हमने बचा के रखे थे उससे हम ऊपर से डालकर गार्निशिंग करेंगे।
थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हम ऊपर डालेंगे और थोड़े से हम चारों तरफ आइसक्रीम के लगाएंगे। अगर आपके पास प्लास्टिक का रैपर ना हो तो आप नॉर्मल प्लास्टिक शीट या फिर एल्यूमिनियम फॉइल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए चारों तरफ इसे ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग करने के बाद हमारी आइसक्रीम बहुत ही बढ़िया लग रही है। अब हम आइसक्रीम को नाइफ़ की मदद से कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया क्रीमी और सॉफ्ट आइसक्रीम बनकर तैयार हुई है। खाने में ये आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा यम्मी और डिलीशियस लग रही है। आप चाहें तो इस rajbhog ice cream के ऊपर थोड़ी सी गुलाब की सूखी पंखुड़ियाँ भी डाल सकते हैं। अब हमने जो कुल्फ़ी के मोल्ड में कुल्फ़ी जमाई थी उसे भी हम निकाल देंगे। एक और बात का ध्यान रहे कि जब आप कुल्फ़ी खाने के लिए बाहर निकालें तो एक दो मिनट के लिए इसे पानी में रख दें या फिर नल के नीचे थोड़ा सा एक मिनट के लिए रखें, जिससे आपकी जो कुल्फ़ी है वो इजीली निकल जाएगी। अब कुल्फ़ी को भी हम ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो देखिए हमारी कुल्फ़ी भी कितनी बढ़िया दिखने में लग रही है और ये भी खाने में बहुत ही क्रीमी और सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। बाकी की कुल्फ़ी भी हम इसी तरह से निकाल लेंगे। इस वीडियो में बताए गए सभी टिप्स को फॉलो करते अगर आप ये आइसक्रीम अपने घर पर बनाएंगे तो ये बिल्कुल मार्केट जैसी क्रीमी, सॉफ्ट और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करें, जिससे मेरे नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।